सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल Exam Tricky को और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिले।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Exam Tricky में। जैसे कि दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे समस्या व्यवहार के प्रबंधन पर, और यह यूनिट आपकी फाइव से बात हो रही है क्योंकि यहाँ से आपको कुछ ना कुछ देखने को ज़रूर मिलता है और इस यूनिट से आपको पाँच से दस नंबर आपको यह यूनिट हर बार पेपर में आती है और दे करके पाँच से दस नंबर जाती है। तो दोस्तों इसके पहले यूनिट फाइव से दो वीडियोज़ अपलोड की जा चुकी हैं, पहले आप उन वीडियोज़ को देख लीजिएगा और मैं उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग उनको देख करके समझ लीजिएगा। Then उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा तो और अधिक समझ में आएगा, क्योंकि यह Common paper का टॉपिक है Educational Psychology का, इसीलिए सभी अभ्यर्थी जितने भी आपके साथ आपके सहपाठी पढ़ते हैं सभी के पास वीडियो को शेयर कर देंगे। और यदि चैनल पर नए हैं और वाकई लगता है कि चैनल अच्छा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन, जो हमारा नया वीडियो अपलोड किया जाएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी। और यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दे दूंगा और काफ़ी सारी महत्वपूर्ण वीडियोस यूनिट फाइव की जो दो वीडियोस हैं उनका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है, आप लोग देख लीजिएगा। समस्या व्यवहार का प्रबंधन पर बात होगी तो दोस्तों यह बच्चों के विशिष्ट समस्या व्यवहार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से पूर्ववर्ती कारकों तथा परिणामों के भली-भांति प्रयोग करने में किया जाता है तथा इसका विश्लेषण करने पर इसका आधारित होता है। आप सभी को पता है, चाहे वह इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का बच्चा हो चाहे वह सामान्य बच्चा हो, सभी के अंदर कुछ ना कुछ समस्या व्यवहार देखने को मिलता है। और समस्या व्यवहार देखने को जब मिलता है तो उसका प्रबंधन किस प्रकार से किया जाता है, उसको किस प्रकार से रोका जाएगा, उसको किस प्रकार से कम किया जाएगा, तो इस वीडियो में उसी पर बात होगी। देखते हैं किन किन विधियों के द्वारा इसको रोका जा सकता है। तो पहली आपकी विधि है प्रत्यक्ष दंड विधि और दूसरी आपकी विधि है दंड विहीन विधियाँ। इन दोनों विधियों पर बात होगी और इसके बाद में आपको एक पार्ट टू भी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को सही से देखिएगा, आपके पेपर में हर बार पेपर में जरूर पूछा जाता है पाँच से दस नंबर में। सबसे पहले बात करते हैं प्रत्यक्ष दंड विधियों पर। यह विधि अवांछनीय व्यवहार की घटना को कम करने वाली विधियों को समाहित करती है जो निम्नलिखित हैं। यानी कि अवांछनीय व्यवहार, बच्चा ऐसा व्यवहार कर रहा है, मान लीजिए एक बच्चा किसी के ऊपर थूक रहा है, बच्चा बिना बताए कार्य को नहीं कर रहा है और जब आप उसको कोई कार्य दे रहे हैं तो वो भग जाता है, हंसने लगता है, रोने लगता है। ये क्या है, सब अवांछनीय क्रिया है। किसी को मारने लगता है, खुद को नुकसान पहुंचाने लगता है, तो ये सब क्या अवांछनीय क्रिया हैं। इनको रोकने के लिए और इनको कम करने के लिए प्रत्यक्ष दंड विधियों का प्रयोग किया जाता है, जो निम्नलिखित हैं। सबसे पहले आप टाइम आउट पर बात होगी। टाइम आउट क्या होता है इस पर बात होगी। तो टाइम आउट क्या होता है, ये मान लीजिए अगर बच्चा, अभी मैं इसको पढ़ के भी बताऊंगा, लेकिन जो छोटा सा सारांश अगर बात करते हैं तो टाइम आउट क्या होता है। अगर बच्चा कोई अवांछनीय व्यवहार कर रहा है, ऐसा व्यवहार कर रहा है जो समाज में सही नहीं है, तो उसको रोकने के लिए क्या करेंगे, जो पुनर्बलन होगा उस पर रोक लगा देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और यह भी देखेंगे कि उस अवांछनीय क्रिया को करने के लिए बच्चे को दूसरा पुनर्बलन कहाँ से मिल रहा है। तो इन सब चीज़ों को हम ध्यान देंगे टाइम आउट के दौरान। तो देखते हैं टाइम आउट क्या होता है। अवांछनीय व्यवहार को दूर करने का एक महत्वपूर्ण तरीका जो होता है वह होता है टाइम आउट। और इस पद्धति में अवांछनीय व्यवहार होने के बाद एक निश्चित समय के लिए व्यक्ति को मिलने वाले सारे पुनर्बलन को क्या कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है थोड़ी देर के लिए। और बच्चे को पुनर्बलन मिलने वाले क्षेत्र से हटा करके अवांछनीय व्यवहार को निर्बल करने की प्रक्रिया की जाती है। यानी कि जब बच्चे को पुनर्बलन नहीं मिलेगा तो जो वह व्यवहार कर रहा होगा उसको वह धीरे धीरे रोक देगा। और यह पता करना आवश्यक होता है कि उस अवांछनीय व्यवहार को करने के लिए उस बच्चे को पुनर्बलन कहाँ से मिल रहा था। यानी कि बच्चा अगर किसी को मार रहा था, किसी को पीट रहा था, तो उसके पीछे क्या कारण था, उसके पीछे कौन सा पुनर्बलन लगा हुआ था जिससे कि बच्चा किसी को मार रहा था, इसकी भी जानकारी लगाना अति आवश्यक होता है। इसके पश्चात बच्चे को एक ऐसी स्थिति में रखा जाता है जिसमें कोई भी पुरस्कार की संभावना दो से तीन मिनट के लिए कम कर दी जाती है। और इसको भी दो प्रकार में बांटा जाता है। पहला आपका एक्सक्लूजन टाइम आउट और दूसरा आपका नॉन एक्सक्लूजन टाइम आउट। और एक्सक्लूजन टाइम आउट अब क्या होता है, इसके भाग जो होते हैं वो तीन भागों में इसको बांटा गया है। एक्सक्लूजन टाइम आउट को तीन भागों में बांटा गया। पहला आपका होता क्या है एक्सक्लूजन टाइम आउट, पहले इसको देखते हैं। इस तरह के टाइम आउट व्यवहार को करने के पश्चात उसे भौतिक रूप से परिस्थिति के वातावरण के कुछ समय के लिए हटा जाता है, हटाया जाता है। यानी कि बच्चा किसी भी व्यवहार को कर रहा है, उस परिस्थिति से, उस वातावरण से कुछ देर के लिए उसको हटा दिया जाएगा। तो यह तीन प्रकार का होता है। नेक्स्ट आपका नॉन एक्सक्लूजन टाइम आउट।
दोस्तों यह क्या होता है, इस प्रविधि में बच्चे को पुनर्बलन युक्त वातावरण से अलग नहीं किया जाता, बल्कि उसको परिस्थिति में पुनर्बलन देकर के रोक दिया जाता है। यानी कि नॉन एक्सक्लूजन टाइम आउट क्या होता है, कोई भी बच्चे ने अवांछनीय कार्य किया तो उसको उस वातावरण से अलग नहीं किया जाएगा, लेकिन उसको अगर कहा जाएगा, मान लीजिए किसी पर बच्चा, किसी पर बच्चे ने थूक दिया, अब क्या होगा कि बच्चे को कहा जाएगा कि आप अब अगर नहीं थूकेंगे तो आपको टॉफ़ी मिलेगी, यानी कि उसी स्थिति में उसी वातावरण में उसको पुनर्बलन देकर के रोक देना, जैसे कि सामाजिक पुनर्बलन देना और, और भी सारे पुनर्बलन होते हैं, टोकन का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इन सब पुनर्बलनों के द्वारा उसको रोका जा सकता है और इसमें इग्नोर भी किया जा सकता है बच्चे को और रिमूव भी किया जा सकता है, यानी कि जो रीइंफोर्समेंट है उसको हटाया भी जा सकता है और उसको प्लान करके इग्नोर भी किया जा सकता है। यह भी होता है आपका दो प्रकार का। अब नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं प्रतिक्रिया मूल्य पर, यह प्रविधि अवांछनीय व्यवहार को दूर करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। इसमें सुव्यवस्थित क्रमिक रूप से अवांछनीय व्यवहार के घटित होने पर धनात्मक पुनर्बलन को हटाया जाता है। इसमें धनात्मक पुनर्बलन टोकन भी हो सकता है, मनी भी हो सकती है, इसके रूप में होता है। और इस प्रविधि का प्रयोग टोकन के रूप के साथ साथ अवांछनीय व्यवहार को रोकने के लिए और पुनर्बलन को वापस करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। और यह पूर्व से ही निर्धारित होता है कि बच्चे को एक टोकन देना है या दो टोकन देना है, अगर पैसे भी देने हैं तो एक रुपये देना है या दो रुपये देना है, तो यह पूर्व से ही निर्धारित कर दिया जाता है। अगर आप इस कार्य को नहीं करेंगे तो मैं हम आपको एक रुपये देंगे, यानी कि अगर आप किसी को नहीं मारेंगे तो हम आपको एक टोकन देंगे या दो टोकन देंगे। इस प्रकार से हम कर सकते हैं। अति सुधार, अति सुधार में क्या होता है, यह एक ऐसी विधि है जो प्रक्रमों का समायोजन समाहित करती है। यह केवल यही नहीं सिखाती कि क्या करना चाहिए, बल्कि क्या करना नहीं चाहिए इसकी भी यह सिखाती है। यह निम्न प्रकार की होती है। अति सुधार के अंतर्गत पहला होता है आपका प्रस्थापन अति सुधार। इसके अंतर्गत क्या होता है देखिएगा, अगर मान लीजिए अभी देख, दिखाते हैं आपको अभी और बताते भी हैं। मान लीजिए बच्चे ने यहाँ पर यहाँ पर तो पेशाब के लिए बोला गया है, लेकिन बच्चे ने अपना खाना खाते समय खाने को फैला दिया।
अब उससे क्या किया जाएगा, प्रतिस्थापन सुधार के अंतर्गत उससे क्या कहा जाएगा, आप उससे केवल उतनी ही बेंच को ना साफ कराइए जितने पे खाना गिरा है, लेकिन उतनी बेंच को साफ कराते कराते आप उससे पूरी बेंच को साफ कराइए, जिससे कि क्या होगा, इस प्रवृत्ति में बच्चे को वातावरण से पहले स्थिति में लाना नहीं होता है, बल्कि उसी वातावरण में उसे संबद्ध बनाना होता है। जैसे कि मान लीजिए कक्षा में पेशाब करना और मानसिक मंद बच्चों को उसी से साफ कराना, अत-, अतः उससे उतना नहीं पूरे कमरे को साफ कराने के लिए कहेंगे तो वो दोबारा यह सोचेगा कि मुझे पूरा कमरा साफ करना पड़ेगा, या खाना खाते समय उसको अगर पूरी बेंच साफ करनी पड़ेगी तो वह उस क्रिया को नहीं करेगा, या धीरे-धीरे उसका जो या अवांछनीय व्यवहार है या कम हो जाएगा। धनात्मक अभ्यास, इस प्रवृत्ति में बच्चे की एक अवांछनीय व्यवहार के घटित होने के बाद उसकी जगह एक वांछनीय व्यवहार कराया जाता है। यानी कि अगर बच्चा थूक रहा है, किसी को मार रहा है, चिल्ला रहा है, तो यह क्या हुआ, आपका अवांछनीय व्यवहार हुआ। लेकिन यहाँ पर क्या कराया जाएगा, उससे अवांछनीय व्यवहार के बदले एक वांछनीय व्यवहार भी कराया जाएगा। जब वो गलत कार्य करेगा तो उससे एक अच्छा कार्य भी कराया जाएगा। इस प्रवृत्ति में बच्चा अवांछनीय व्यवहार करता है तो उसके बाद उसकी सारी गतिविधियों को रोका जाता है और उसे वांछनीय व्यवहार के बारे में बताया जाता है और उससे वांछनीय व्यवहार का अभ्यास कराया जाता है और उसे पुनर्बलन भी दिया जाता है। पुनर्बलन दोस्तों इतना देना चाहिए कि बच्चा बिगड़े ना, अच्छे से कार्य करता रहे। शारीरिक प्रतिबंध, अब शारीरिक प्रतिबंध के अंतर्गत हम क्या कर सकते हैं? इस प्रक्रिया में घटना के बाद शारीरिक क्रियाओं पर, दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दूंगा और टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी, तो वहां से आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में घटना के बाद शारीरिक क्रियाओं पर प्रतिबंध लगाया जाता है और आक्रमणकारी व्यवहार को कम करने तथा शारीरिक प्रतिबंध को कम करने में इसके लिए सहायता होती है। जैसे जैसे 2 से 5 मिनट में बच्चों को हाथों की जो बच्चा मान लीजिए कोई अगर आक्रमणकारी व्यवहार कर रहा है तो उसके हाथों को हम थोड़ा सा बांध देंगे या दोनों हाथों को पीछे करके बांध देंगे। अंगूठा अगर चूस रहा है तो उसमें हम किसी कपड़े को लपेट देंगे जिससे कि वह अंगूठा नहीं चूस पाएगा। या अगर किसी ने कपड़े फाड़े हैं फाड़े हैं तो, तो क्या करेंगे, उसको हम समझाएंगे और उसको प्रतिबंधित करेंगे शारीरिक प्रतिबंध के द्वारा, लेकिन इस प्रतिबंध का अब यूज़ नहीं किया जाता है। तो व्यवहारों को इससे रोका जा सकता है काफ़ी हद तक।
वातावरण की पुनर्संरचना, इसके अंतर्गत क्या होता है, यह एक ऐसी प्रवृत्ति है जिसमें अवांछनीय व्यवहार से संबंधित कारकों का विश्लेषण किया जाता है। यानी कि जो भी बच्चा अवांछनीय कार्य कर रहा है उसको विश्लेषित किया जाएगा, ऐसा समझा जाएगा कि उस बच्चे को उस कार्य को ना कराया जाए। इसके बाद जिन कारकों में परिवर्तन करना संभव होता है उसमें परिवर्तन ला करके उसके व्यवहार को कम कराया जा सकता है, उसको व्यवहार को उसकी संभावनाएं जो हैं उसको कम कराया जा सकता है। यह मुख्यतः कार्यात्मक विश्लेषण पर आधारित होता है और इसका उपयोग परिस्थिति में संभव जहां तक कि अवांछनीय व्यवहार से संबंधित कारक हैं उसको सीधे ढंग से जुड़े रहने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आपका विलोपन। किसी भी चीज़ को अब नाम से स्पष्ट है, विलोप करना। देखते हैं इसका प्रयोग हम उन परिस्थितियों में करते हैं जहां अवांछनीय व्यवहार का मुख्य कारण अटेंशन या सीकिंग होता है, यानी कि <clears throat> बच्चा के अंदर अवधान अवधान उत्पन्न हो रहा है, बच्चा किसी भी कार्य को नहीं कर रहा है। विलोपन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मुख्य रूप से अवांछनीय व्यवहार में परिणामस्वरूप मिलने वाले सारे पुनर्बलन को रोक दिया जाता है, जिससे उस व्यवहार की तीव्रता या निरंतरता धीरे धीरे कम होती जाती है। बच्चा ध्यान देने लगता है, बात करने लगता है और अपनी ही सभी बातों में समाहित उसको हम करने लगते हैं, यानी कि उसका जो अवधान है वो अटेंशन है उसको बना रहना चाहिए। बच्चा अटेंशन से किसी भी कार्य को पाँच से दस मिनट तक उसको करना चाहिए। धीरे धीरे उसको हम ध्यान को भटकाने की कोशिश करते हैं। नाराज़गी प्रकट करना, तो इस पद्धति में दोस्तों बहुत ही अच्छा टॉपिक है और सरल टॉपिक है। अब बस आपको एक बार समझना है और हेडिंग्स को देखना है, आप खुद ही समझ जाएंगे कि इन सब चीज़ों में क्या कहा गया है। बच्चे को केवल और केवल उसके प्रतिबंधित लगाने की बात की गई है, उसको कम करने के लिए बात किया गया है, जितने भी उसके अवांछनीय व्यवहार हैं। इस पद्धति के प्रयोग में शिक्षक बच्चे को स्पष्ट शब्दों में बताता है कि वह समस्या व्यवहार के से असंतुष्ट है, यानी कि जिसे ताड़ना भी कहते हैं। यानी कि बच्चे को बताता है कि आप समस्या व्यवहार कर रहे हैं, आप अवांछनीय व्यवहार कर रहे हैं, उससे सभी बच्चे असंतुष्ट हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। अब आते हैं नंबर दूसरा आपका, अभी तक आप लोगों ने पढ़ा प्रत्यक्ष दंड विधि, अब आप दंड विहीन विधियां पढ़ेंगे और दंड विहीन विधियों के अंतर्गत आपसे कभी-कभी पूछ सकता है दो नंबर में कि विभेदी पुनर्बलन क्या होता है। ये आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है कि विभेदी पुनर्बलन क्या होता है, तो आप लोग विभेदी पुनर्बलन भी लिख सकते हैं, या ऐसे आपसे पूछ सकता है कि दंड विहीन विधियां क्या होती हैं, इनके बारे में लिखिए, विभेदी पुनर्बलन के बारे में लिखिए। तो आप इन सब विधियों के बारे में लिखेंगे, आपसे पाँच नंबर में पूछ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाइएगा यहाँ पर। दंड विहीन विधियों में समस्या व्यवहार कम करते तथा वांछित वांछनीय व्यवहार को बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और इसे विभेदी पुनर्बलन का भी इसमें प्रयोग किया जाता है। तो विभेदी पुनर्बलन क्या होता है देख लीजिए। यह एक ऐसा तरीका है जिस जिसका प्रयोग बच्चे में उपस्थिति अवांछनीय व्यवहार को दूर करने तथा समायोजित व्यवहार को सिखलाने के लिए किया जाता है। यह एक ऐसी प्रवृत्ति है जिसमें पुनर्बलन के आधार पर दो उत्तेजनाओं में परिस्थिति के बीच विभेदन करते हुए किसी व्यवहार को करना सिखाया जाता है। यानी कि दो उत्तेजनाओं के बीच में किसी भी कार्य को, किसी भी जो उसके वांछनीय व्यवहार है उसको सिखाया जाता है और अवांछनीय व्यवहार को दूर करने और समायोजन करने में उसको मदद की जाती है विभेदी पुनर्बलन के अंतर्गत। तो दोस्तों देखते हैं सबसे पहला आपका डीआरओ यानी कि अन्य व्यवहार का विभेदी पुनर्बलन। इसमें क्या किया था, इसमें बच्चा जब निर्धारित अवांछनीय व्यवहार को एक निर्धारित समय में नहीं करता है तो उसे पुनर्बलन दिया जाता है। मान लीजिए बच्चा दिन भर में दस बार किसी ऐसे अवांछनीय कार्य को कर रहा था जो वाकई अच्छा नहीं था, तो उसमें क्या किया जाता है कि बच्चे को अगर उसने एक बार भी उस कार्य को नहीं किया उस टाइम पर, तो उसको क्या करेंगे, पुनर्बलन देंगे। इस पद्धति में दूसरा कोई भी व्यवहार हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जिस व्यवहार को हम कम करना चाह रहे हैं उसको कम करना होगा। और इसके बाद में डीआरए वैकल्पिक व्यवहार का विभेदी पुनर्बलन। तो इस प्रविधि में बच्चा क्या करता है, जब अवांछनीय व्यवहार की जगह कुछ निश्चित वैकल्पिक व्यवहार को करता है तो उसे पुनर्बलन दिया जाता है। और इस प्रविधि में व्यवहार को एक नए समायोजन करके उसको सिखाया जाता है। यानी कि जब बच्चा अवांछनीय व्यवहार कर रहा था और उसी की जगह पर उसको उसने एक कोई ऐसा अच्छा व्यवहार किया, वैकल्पिक व्यवहार किया जो वाकई अच्छा था, तो उसको क्या किया जाएगा, पुनर्बलन दिया जाएगा और अवांछनीय व्यवहार को कम किया जाएगा और समायोजन को बढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों आगे देखते हैं डीआरआई यानी कि विपरीत विपरीत व्यवहार का विभेदी पुनर्बलन। तो इस विधि में अवांछनीय व्यवहार के लिए ठीक विरोधी व्यवहार का पुनर्बलन समाहित होता है। इसमें बच्चों के वांछनीय व्यवहार को पुरस्कृत करेंगे और इसके बाद उसकी मनपसंद सामग्रियां उसको देंगे। इस बात से तात्पर्य यह है कि व्यवहार एक ही समय में अवांछनीय व्यवहार के साथ घटित नहीं हो सकता।
तो एक ही साथ अवांछनीय व्यवहार और वांछनीय व्यवहार नहीं घटित हो सकता, तो उसको क्या करेंगे, उसकी मनपसंद सामग्री देंगे। जब वह अवांछनीय व्यवहार कर रहा होगा तो वह उसमें व्यस्त हो जाएगा और न किसी भी ऐसी क्रिया को नहीं करेगा जो अवांछनीय होगी, जो क्रिया वह कर रहा था। DRL यानी कि प्रतिक्रिया निम्न दर की का विभेदी पुनर्बलन, ये सब पुनर्बलन बच्चे को दिए जा रहे हैं। तो इस प्रविधि में वांछनीय व्यवहार की बारंबारता में कमी लाने पर बल डाला जाता है, यानी कि जो उसकी वांछनीय व्यवहार कर रहा है उसकी बारंबारता पर कमी लाने पर बल दिया जाता है और उसका रिकॉर्ड भी शामिल किया जाता है, उसको रिकॉर्ड किया जाता है। और जब बच्चा इस व्यवहार को कम मात्रा में करता है तो उसे पुनर्बलन दिया जाता है। जो भी उसको उसका जो अवांछनीय व्यवहार है उसको अगर वह कम करता है तो क्या किया जाता है, उसको पुनर्बलन दिया जाता है। जैसे कक्षा में शिक्षक दस बार नमस्ते कराता है, अगर बच्चा बच्चे ने पाँच बार भी नमस्ते किया है तो उसको पुनर्बलन दिया जाएगा। DRH यानी कि प्रतिक्रिया उच्च दर का विभेदी पुनर्बलन। तो इस प्रतिक्रिया में क्या होता है, इस प्रवृत्ति में क्या होता है, वांछनीय व्यवहार को बारंबारता वृद्धि लाने पर बल डाला जाता है और जब बच्चा बेस लाइन रिकॉर्ड की अपेक्षा अधिक मात्रा में व्यवहार करता है तो उसे क्या दिया जाता है, पुनर्बलन दिया जाता है। तो दोस्तों यह था आपका निम्न दर और उच्च दर विभेदी पुनर्बलन। दोस्तों आपका जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वह व्यवहार परिमार्जन के जो होंगे चरण, वो आपका होगा नेक्स्ट टॉपिक। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और टेलीग्राम ग्रुप पर मैं इस वीडियो की जो लिंक है और लिंक के साथ साथ आपका जो पीडीएफ है मैं दोनों चीज़ें सेंड कर दूंगा। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।